Hello everyone, this is Harsh and welcome back to another video from CONCEPTS OF BIOLOGY. So guys, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक, या यूँ कह लें कि ये बड़ा ही इजी सा टॉपिक है, जो कि है offspring और clone. ठीक है, इन दोनों के बीच हम डिफरेंस को देखेंगे, है ना। देखो, आपने पहले भी इन दो, इन दोनों टर्म्स को पढ़ रखा होगा कि क्या है offspring, क्या है clone, है ना। लेकिन कंफ्यूजन को अवॉइड करने के लिए हम इन दोनों के बीच एक डिफरेंस को देखेंगे, क्योंकि जब आप रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर पढ़ोगे तो वहाँ ये टर्म आपको देखने को मिलेंगे, है ना, offspring और clone. ओके, सो हम, हमें कोई डाउट ना हो इसलिए इस डाउट को क्लियर कर लेंगे। Okay, so guys, let's start our video without wasting our time. ठीक है, चलो सबसे पहले देखो मैंने क्या लिख रखा है offspring में, जेनेटिक मेकअप, है ना। तो देखो जेनेटिक मेकअप में क्या लिखा हुआ है, offspring inherit genetic variation from both parents. ठीक है, एक जो offspring होता है ना, उसके, उस, उसके पास क्या होता है, दो पेरेंट्स के जीन का कंट्रीब्यूशन होता है। ठीक है, है ना, इस चीज़ को समझो। एक offspring के पास दो पेरेंट्स के जीन का कंट्रीब्यूशन होता है और उसके जीन में क्या होता है, जेनेटिक वेरिएशन होता है, है ना। उसके जीन में कुछ चेंजेस होते हैं ना, बिल्कुल एग्जैक्ट अपने पेरेंट्स के जैसा सिमिलर जीन, जैसा उसके पेरेंट्स का जीन है वो बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी अपने offspring को आने वाले जो उस, उसकी पीढ़ी है उसको बिल्कुल वैसा ही जीन नहीं देंगे, कुछ ना कुछ उसमें वेरिएशन देखने को मिलेगा। ठीक है, पहला पॉइंट। ओके, एक तरफ clone क्या है, clone are exact copy of their parents और ऑर्गेनिज्म। clone क्या है, अपने पेरेंट्स या ऑर्गेनिज्म के बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी है, है ना। clone में क्या है कि कोई भी जेनेटिक वेरिएशन नहीं है, ये बिल्कुल सेम है, है ना। जिस तरह का ऑर्गेनिज्म होगा उसी तरह का, आ, उसका, उसकी जो आने वाली पीढ़ी होगी बिल्कुल सेम उसी तरह की होगी, है ना, उसी तरह का जीव होगा, है ना। ओके, इस चीज़ को समझना है। ओके, चलो रिप्रोडक्शन देखो, रिप्रोडक्टिव मेथड। अब देखो जी, ये जो offspring है ये किस रिप्रोडक्टिव मेथड के तहत offspring का प्रोडक्शन हो रहा है, है ना। offspring कब हम कह रहे हैं कि ये offspring, कि ये जो जीव है ये offspring है, है ना, या ये जो प्रोड्यूस हो रहे हैं, है ना, जो भी जीव बन रहे हैं उनको हम offspring कब कह रहे हैं। देखो ध्यान से समझना, they are produced sexually through The fusion of egg and sperm cells. अब देखो क्या है कि जो offspring है ना, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के तहत बन रहे हैं, है ना। जब भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा और, अ, उसके और संत और जो संतान का जन्म होगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बाद, तो वैसी संतानों को हम क्या कह दे रहे हैं, offspring कह दे रहे हैं। ओके, हालांकि offspring का मतलब संतान ही हुआ करता है, लेकिन इंग्लिश में इस चीज़ को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। हिंदी में हम उसे संतान ही कह देते हैं, बट ये दोनों टर्म डिफरेंट है, इस चीज़ को आपको थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान में लेकर चलना है, है ना। तो offspring हम कब कहेंगे किसी जीव को, जब वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अ, के बाद उसका फॉर्मेशन होगा, ठीक है। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है, स्पर्म सेल और एग सेल का क्या होता है, फ्यूज़न होता है, है ना। मेल, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट का फ्यूज़न होता है, ओके, और उससे जाइगोट का फॉर्मेशन होता है, है ना। ओके, चलो इधर क्या है clone में, they are produced asexually, ठीक है। clone देखो एसेक्सुअली प्रोड्यूस्ड होते हैं, यहाँ एक्चुअली, अ, सेक्सुअली यहाँ पे, अ, लिखा गया है ना, तो यहाँ इसे सुधार लेना। Let me write it for you guys, I think marker is not working properly, but ध्यान रखना जो clone है ना वो एसेक्सुअली प्रोड्यूस हो रहे हैं, ठीक है, एकदम ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। ओके चलो <clears throat> मेरा मार्कर चल नहीं रहा है एक्चुअली, सो यहाँ पे ध्यान रखना। ओके देखो गैमेट्स आर not form, तो एक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गैमेट्स बनते हैं क्या, नहीं बनते हैं, ठीक है। Okay, hence no fusion of gametes take place. जब गैमेट बनेगा ही नहीं तो फ्यूजन क्या होगा, है ना, फ्यूजन नहीं होगा, ठीक है, तो ध्यान रखना इस बात का। ओके, अब आते हैं एडेप्टिबिलिटी पे, नेक्स्ट टर्म पे। एडेप्टिबिलिटी में देखो क्या लिखा हुआ, offspring have greater adaptability to changing environment. अब जैसे जैसे क्या हो रहा है कि इन्वायरमेंट चेंज होगा, इन्वायरमेंट जो वातावरण है वो एडवर्स कंडीशन अगर, अ, होगा इन्वायरमेंट का, तो उसके हिसाब से ये जो offspring है ढल जाएंगे, है ना, उसके हिसाब से ये अडेप्ट कर जाएंगे, ठीक है, चेंजिंग इन्वायरमेंट में आसानी से अडेप्ट कर जाएंगे। क्यों ऐसा क्यों है कि ये चेंजिंग इन्वायरमेंट में आसानी से अडेप्ट कर जा रहे हैं? इसलिए क्योंकि इनके पास जेनेटिक वेरिएशन या जेनेटिक डाइवर्सिटी है। देखो क्या लिखा हुआ है, offspring have greater adaptability to changing environment, environment due to genetic diversity, very very important. क्यों ये आसानी से अडेप्ट कर जा रहे हैं? क्योंकि इनके पास जेनेटिक डाइवर्सिटी है, ये याद रखना, which help them to survive in adverse condition, जो कि मदद करता है इनकी ताकि ये एडवर्स कंडीशन में सर्वाइव कर सकें। ये इंपॉर्टेंट है, इसका ध्यान रखना, ठीक है।
अब देखो एक तरफ clone क्या है, clone में have reduced adaptability due to lack of genetic variation. अब clone के पास क्या है कि ये चेंजिंग इन्वायरमेंट में आसानी से अडेप्ट नहीं कर पाते, ठीक है, आसानी से ये अडेप्ट नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि इनमें कोई जेनेटिक वेरिएशन है ही नहीं, ये एग्जैक्ट कॉपी है अपने पेरेंट्स के, एग्जैक्ट कॉपी है ये, ठीक है, इनमें कोई वेरिएशन नहीं है, ठीक है। ज-, मैंने एक इससे पहले एक वीडियो डाल रखा है सेक्सुअल और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के ऊपर, अगर आपको कोई डाउट हो तो आप वहाँ जाके उस वीडियो को देख सकते हो, तो और भी अच्छे से ये चीज़ें आपको समझ में आएंगी। लेकिन I hope कि आपको अभी चीज़ें पूरी तरह से क्लियर हो रही होंगी। ओके, चलो नेक्स्ट क्या है, पेरेंटल इन्वॉल्वमेंट। अब देखो इसमें क्या है, पेरेंट्स का जो इन्वॉल्वमेंट है, इन्वॉल्वमेंट है वो किस तरह का है, offspring required genetic contribution. Offspring वो क्या है, जेनेटिक कंट्रीब्यूशन चाहिए from both parents for their formation. दोनों पेरेंट्स से जेनेटिक कंट्रीब्यूशन मिल रहा है तब जाके offspring बन रहे हैं, है ना। Okay, that is male gamete भी और फीमेल गैमेट भी, है ना, मिल रहा है तब जाकर, जाकर क्या बन रहा है, offspring बन रहा है, फर्टिलाइजेशन हो रहा है तो offspring बन रहा है। ओके, अच्छा, एक तरफ clone क्या है, clone do not required, require the involvement of two parents. Clone में दो पेरेंट्स के इन्वॉल्वमेंट की कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। अब मैंने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी बताया था, है ना, जब सेक्सुअल और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बीच मैंने जो वीडियो डाल रखा है वहाँ मैंने ये सारी चीज़ें बताई हैं, ओके, कि, अम, स-, जो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस्ड जो offspring होते हैं उनमें क्या होता है, जेनेटिक वेरिएशन होता है, है ना, और जो जेनेटिक कंट्रीब्यूशन होता है वो दोनों पै-, पेरेंट्स से होता है, लेकिन जो clone होते हैं उनमें केवल एक ही पेरेंट भाग लेता है, ठीक है। यहाँ दो पेरेंट्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं ना, ये चीज़ मैंने बताया था, ठीक है। यहाँ पे एक ही पेरेंट पार्टिसिपेट करता है, ठीक है, तो दो पेरेंट्स का तो सवाल ही नहीं उठता है, ओके। तो इस चीज़ का ध्यान रखना, okay. So I hope guys कि मैंने जो बताया वो चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अगर फिर भी कोई डाउट हो, अ, अगर, अ, कहीं आपको बातें, अ, समझ में ना आई हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, मैं रिप्लाई दूंगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Will see you in the next video. Thank you for watching.